hardhatengineer hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं वरुण पटेल। इस वीडियो में मैं आपको पाइप रैक के बारे में बताने वाला हूं। Please like and share this video and don't forget to subscribe because that way you will get the notification of new video. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो से। What is pipe rack? आप प्रोसेस प्लांट जैसे कि रिफाइनरी, पेट्रोकेमिकल प्लांट हो गया, कोई केमिकल फैक्ट्री हो गई, फार्मा प्लांट हो गया, या तो कोई भी सिमिलर प्रोसेस फैसिलिटी हो गई जहाँ पे कोई भी केमिकल रिएक्शन या केमिकल प्रोसेस होता है, तो वहाँ पे आपने पाइप रैक का नाम ज़रूर सुना होगा। एक्चुअली पाइप रैक क्या होता है? बेसिकली वो आइदर स्टील और कंक्रीट से बना एक एलिवेटेड स्ट्रक्चर है जिसकी डिज़ाइन होती है पाइपलाइन को सपोर्ट करने के लिए। पाइपलाइन के साथ साथ pipe rack electrical and instrument cable tray को भी सपोर्ट करते हैं। कभी कभी पाइप रैक पे मैकेनिकल इक्विपमेंट भी होते हैं, vessels and valve access platform भी पाइप रैक के साथ में ही लगे हुए होते हैं। पाइप रैक को pipe bridge, pipe way and pipeline corridors भी बोलते हैं। सब नेम अलग अलग है बट फंक्शन सेम ही है। अभी पाइप रैक का मेन फंक्शन क्या होता है कि जो कोई भी प्रोसेस फैसिलिटी है उसमें जो फ्लूइड का मूवमेंट होता है वो बहुत क्रिटिकल होता है। तो प्रॉपर फ्लूइड फंक्शनिंग के लिए जो इक्विपमेंट रहते हैं जैसे कि पंप हो गया, स्टोरेज टैंक हो गया, स्टेटिक वेसल हो गए, कॉलम्स हो गए, ये सब इंटरकनेक्टेड रहते हैं। तो जो ये सबको इंटरकनेक्टेड रहते हैं उसकी जो पाइपलाइन की जो रूटिंग होती है तो वो ये पाइप रैक के थ्रू होती है। सो ये one of the most critical जो कॉस्ट रिलेटेड एरिया होता है ना, जहाँ पे कॉस्ट सेविंग कर सकते हैं प्लांट का लेआउट के बेस पे, तो उसके लिए पाइप रैक का एक क्रिटिकल डिज़ाइन कंपोनेंट हो जाता है प्लांट के लिए। उसका मेन फंक्शन जैसे मैंने बोला आपको कि मटेरियल ट्रांसफर होता है या तो विद इन यूनिट या तो one unit to other unit, unit से स्टोरेज या तो यूटिलिटी एरिया, ये सारी जो मूवमेंट होती है फ्लूइड की वो थ्रू पाइप रैक होती है। अभी जो पाइप रैक होते हैं वो दो टाइप के बना सकते हैं आप, आइदर स्टील स्ट्रक्चर या तो कंक्रीट से बना सकते हैं। अभी कंक्रीट मतलब दो, कंक्रीट में भी दो टाइप होते हैं, आरसीसी आइदर प्रीकास्ट या तो साइड पे कास्ट करके बना सकते हैं। अभी प्रीकास्ट में कैसा है कि आप जो पूरे का पूरा बीम कॉलम्स है वो पहले से कहीं और आउटसाइड द फैसिलिटी प्रीकास्ट करके लाते हैं और स्लाइड पे उसको इंस्टॉल करते हैं, similar to just like steel structure where you take your all means manufacturing mostly outside होता है और आप साइड पे लाके उसको असेंबल करते हैं। अभी चॉइस कौन सा सिलेक्ट करना है वो डिपेंड होता है cost, schedule, material and labour availability. जो कि साइट पे अगर आप कंक्रीट ट्रैक बनाते हैं मतलब इंस्टेड ऑफ प्रीकास्ट, तो प्रॉब्लम उसमें क्या होता है कि वो टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है क्योंकि उसमें कंक्रीट का क्यूरेशन का जो टाइम होता है वो शेड्यूल पे इम्पेक्ट करता है। तो depending on all this factor आप चॉइस करते हैं कि आपको कौन सा पाइप रैक सिलेक्ट करना है।
यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं कि आरसीसी पाइप रैक ये मेनली प्रीकास्ट से बना हुआ है। Similarly similar pipe rack India में जो पुराने प्लांट है वो आप उसमें देखेंगे तो वो इन सीटू बनाए हुए हैं। स्टील रैक के जो फैब्रिकेशन होता है उसमें T T bar, angle column, angle beam and channels use होते हैं। तो ये सारे कंपोनेंट्स को आप मोस्टली आउटसाइड जो फैब्रिकेशन फैसिलिटी है वहाँ पे मास फैब्रिकेट होता है और साइड पे आके उसके असेंबलिंग होता है। उससे क्या होता है कि जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी फास्ट हो जाता है। डिफरेंस बिटवीन स्टील एंड जो कंक्रीट पाइप रैक है उसमें जो वही है कि जो स्टील पाइप रैक है उसका फैब्रिकेशन वो सब तो फास्ट होता है, बट उसमें पीरियोडिक मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि उसमें कोरोजन होता है तो आपको पेंटिंग डैमेज होता है तो वो सबको आपको मेंटेन करना पड़ता है। Whereas in case of RCC rack में वो सारा नहीं होता है। तो बैलेंस करके मतलब कॉस्ट, फंक्शन एंड मेंटेनेंस वो सबको डिसाइड करके आप चॉइस कर सकते हैं। This is the end of the video. मुझे उम्मीद है कि पाइप रैक के बारे में आपको पूरी माहिती मिल गई होगी। अगर आप पाइप रैक के बारे में और जानना चाहते हैं तो please visit my website hardhatengineer.com and don't forget to like and share this video. See you soon with next video. Goodbye, take care.